इस वीडियो में हम लोग जानेंगे रक्सॉल काठमांडू रेललैन प्रोजेक्ट के बारे में दोस्तों नेपाल की कैपिटल सिटी काठमांडू को इंडियन डेलवे के नेटवर्क से कनेक्ट करना केवल इसलिए नहीं जरूरी है कि इससे दोनों देशों के बीच बेपार बढ़ेगा और इंडिया नेपाल के रिष्टे बेहतर होंगे बलकि ये रेललैन प्रोजेक्ट इसलिए जरूरी है कि नेपाल में चैना की दखल अंदाजी को कम किया जा सके दोस्तों चैना एक ऐसी बीमारी है जिससे पूरी दुनिया प्रेशान है अल्रेडी पिछले सालों में गलवान, डोकलाम और अलग-लग एरिया में चैना के साथ लगातार ज़रप हो रहा है चैना strategically हमारे परोसी देशों में connectivity पर कापी ध्यान देने लगा है पाकिस्तान में CPEC यानि की चैना-पाकिस्तान economic corridor बना रहा है खायर पाकिस्तान से हमारा border secure है लेकिन नेपाल से हमारा border mostly open ही है और अगर नेपाल में चैना economic activity बढ़ाता है तो हमारी भी tension बढ़ जाएगी क्योंकि चैना नेपाल में काठ मांडू और लुम्बिनी तक rail line को बढ़ाने की planning कर रहा है तो हमें चैना से पहले ही नेपाल में rail connectivity बढ़ाना होगा ताकि चैना को नेपाल में रोका जा सके तो अभी हम लोग जानेंगे कि चैना का क्या plan है नेपाल में और उसके जबाब में इंडिया क्या planning कर रहा है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिये दोस्तों पिछले वीडियो में हम लोगों ने जायनगर जनकपूर कुर्था rail line के बाड़े में जाना था इस rail line के बनने से नेपाल और इंडिया के बीच rail connectivity हो गई है और इस rail line का अभी विस्तार भी किया जा रहा है साथ ही रक्सॉल और बीरगंज के बीच भी फ्रेट ट्रांस्पोर्ट के लिए rail line बनाया गया है इंडिया और नेपाल के बीच थार्ड rail line जोगबनी और बिराटनगर के बीच अभी बन रहा है इन तीनों rail line के बनने से नेपाल और इंडिया के बीच रीजिनल rail connectivity हो जाएगी लेकिन नेपाल की capital city काठमांडू तक rail के बनने से नेपाल के maximum area में rail connectivity हो जाएगी तो पहले हम देखते हैं कि चाइना का क्या plan है नेपाल में railway को लेकर दोस्तों चाइना plan कर रहा है कि नेपाल में काठमांडू के साथ पोखडा और लुम्बिनी तक rail line को extend किया जाए लुम्बिनी इंडिया के border से बिलकुल नजदीक है और बाउद धर्म के लोगों का एक पवित्र तीर थस्तल भी है और ये rail line तिबबत के केरंग से नेपाल को connect करेगा तो इस rail line के बनने के बाद काठमांडू तक चाइना से बेहतर connectivity हो जाएगी और साथ ही लुम्बिनी तक चाइना की direct connectivity होने से इंडिया को काफी जयदा खत्रा होगा इस rail line की planning चाइना काफी पहले से ही कर रहा है लेकिन 2014 में लहासा सीगेट से rail line के complete होने के बाद चाइना ने इस rail line के लिए feasibility survey विशुरू कर दिया लेकिन 2015 में नेपाल में काफी भयंकर भुकम पया था और इस भुकम के बाद चाइना ने इस rail line को ठंडे वस्ते में डाल दिया था क्योंकि चाइना से नेपाल तक rail line बनाना काफी challenging है earthquake prone area होने के साथ साथ हिमालय की उंची उंची पहारियों से ये rail line क्रोस करेगा इन चुनोतियों के बाबजुद भी चाइना इस rail line project को complete करना चाहता है और 2016 में नेपाल और चाइना के बिच फिर से समझाता हुआ इस rail line project को बनाने के लिए और 2018 में चाइना ने इस प्रोजेक्ट के लिए feasibility survey का काम फिर से start कर दिया था चाइना के plan को counter करने के लिए इंडिया भी काठ मांडू तक rail line की planning कर रहा है बिहार में रक्सॉल, जायनगर और जोगवनी के अलावा उत्तर प्रदेस में बाबागंज, बरही और कुसी नगर साथ ही वेस्ट बंगाल से भी नियू जलपाई गुरी से नेपाल को rail से connect करना चाहता है यानि कि जितना possible हो सके हर एक रूट से नेपाल को railway से connect कर दिया जाए में 2019 में जब प्रदान मंतिर नरेंदर मोदी जी नेपाल गए थे तो इंडिया के रक्सॉल से नेपाल के काठ मांडू तक rail line बनानी की सहमती बनी थी कोंकन railway को जिम्मेदारी मिली है रक्सॉल काठ मांडू rail line को execute करने का रक्सॉल इंडिया में बिहार में है तो रक्सॉल से काठ मांडू को connect करने के लिए अभी चार रूट को select किया गया है और इन अलग-लग चारों रूट में रक्सॉल से काठ मांडू की distance 150-200 km के बीच है लेकिन काठ मांडू के साथ-साथ दूसरे महत्वपुर्ण city को भी railway से connect किया जाएगा तो इस rail line की length लगभग 200 km होगी और railway officials के according इस rail line में अभी preliminary survey हो रहा है लेकिन land acquisition में काफी problems है क्योंकि नेपाल को China अपनी और attract कर रहा है जिस कारण से नेपाल land acquisition में interest नहीं ले रहा है लेकिन ये rail line project नेपाल से ज़यदा इंडिया के लिए important है नहीं तो चाइना नेपाल को अपनी जाल में फंसा लेगा और वहाँ पर rail line बना कर आने वाले time में इंडिया के लिए problems create करेगा तो हम उम्मीद करते हैं कि इंडियन government इस पर action लेगी और चाइना को साइड करते हुए नेपाल के काफ मांडू तक चाइना से पहले ही rail line बना कर केवल चाइना ही नहीं पूरी दुनिया में अपना power दिखाएगी इस project के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके बताईएगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको like कीजिए और इसे दूसरों के साथ भी share कीजिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताक कि हमारे आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहे है पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद